सर्दी का मौसम आते ही खांसी, जुकाम, कफ जैसे इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हर किसी को होती ही है, लेकिन सबसे ज़्यादा परेशान हमें करती है लगातार चलने वाली खांसी। रात को एक बार शुरू हो जाती है ना तो पूरी रात थमने का नाम ही नहीं लेती और लगातार कई दिनों तक ये हमें परेशान करती है। और कुछ लोगों को तो ये प्रॉब्लम पूरी सर्दी बनी रहती है। एंटीबायोटिक और कफ सिरप के बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट होते हैं, खास करके छोटे बच्चों और बुज़ुर्ग लोग जिनकी इम्यूनिटी बहुत वीक होती है। बार बार कफ सिरप या फिर एंटीबायोटिक देने से उनकी हेल्थ पर बहुत बुरा असर पड़ता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही सिंपल और असरदार आयुर्वेदिक घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ, जो 100 परसेंट इफेक्टिव है। बहुत ही आसानी से आप इसे बना लेंगे और हर प्रकार की खांसी, जैसे कि सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, पुरानी से पुरानी खांसी में भी आप ये उपाय कर सकते हैं। आपको तुरंत आराम मिलेगा। बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सभी इसे ले सकते हैं। इसे लेने के बाद आपको दवाई लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। स्वागत है आप सभी का सेल्फ केयर में। तो ये दवा बनाने के लिए हमें चाहिए होंगी काली मिर्च के दाने। काली मिर्च जो होती है वो गले और छाती के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए एक बहुत ही अच्छी दवा का काम करती है। काली मिर्च एंटीबैक्टीरियल होती है, जिससे कि आपको खांसी, जुकाम, गले में दर्द, छाती में जमे कफ से छुटकारा दिलाती है। इसमें काफ़ी सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं दोस्तों, जो कि आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाती हैं। इसके अलावा ये हमारे जोड़ों के दर्द, हड्डियों के बुखार और पेट के सभी रोगों को भी ख़त्म करती है। इसके साथ ही हमें लेना है लौंग। लौंग भी एंटीबैक्टीरियल होती है, जो कि छाती में, गले में बलगम जमा है उसको हटाता है और आपको लगातार चल रही खांसी, जुकाम, बैक्टीरियल इन्फेक्शन में भी फ़ायदा करती है। लौंग हमें ऊपर फूल वाली लेनी है, जिसके ऊपर इस तरह के फूल हों। तो चलिए इस आयुर्वेदिक दवा को बनाते हैं। तो इसके लिए हमने लेना है कढ़ाई, तवा या फिर कोई भी पैन आप ले लीजिए। गैस की फ्लेम को कर लेना है बिल्कुल लो। और अब हम इसमें 10 काली मिर्च और 10 लौंग सेम क्वांटिटी दोनों की लेनी है और पैन में डाल देना है। इसे हमने भूनना है। ये मैं एक दिन की खुराक बनाकर बता रही हूँ। आपने तीन दिन लगातार इसी तरीके से रोजाना बनाना है। तो फ्लेम को लो ही रखेंगे और लगातार चलाते हुए इसे अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेंगे। इस तरीके से इसे चलाते हुए भूनते रहें। तो यहाँ पर जब ये भूनकर तैयार हो जाएगा तो आपकी जो लौंग है उसका कलर चेंज हो जाएगा, वाइट वाइट सा दिखने लगेगा और काली मिर्च भी हल्की सी चटकने लगेगी। करीब दो से तीन मिनट आपको इसे भूनने में लगेंगे। बस इतनी देर ही इसे भूनना है, इससे ज़्यादा भूनेंगे तो ये जल जाएगी। फ्लेम को बंद कर दीजिए और इसे खलबत्ते में डालकर कूट लेना है और बारीक सा पाउडर बना लेना है। आप देख सकते हैं लौंग और काली मिर्च अच्छे तरीके से पिस गया है। ये हमारा करीब एक चम्मच से भी कम मिश्रण बनकर तैयार हुआ है। अब आपको इसे अगर बच्चों को देना है तो बस एक चुटकी के बराबर ये मिश्रण लेना है। एक चुटकी ही सेंधा नमक डालना है और सिर्फ एक चुटकी ही हल्दी डालनी है। अब इसमें एक चौथाई चम्मच शहद डालकर अच्छी तरह से मिला लेना है।
एक साल से छोटे बच्चों को डॉक्टर की सलाह बिना कोई भी घरेलू नुस्खे खुद से बनाकर ना दें। एक साल से ऊपर के बच्चों को सिर्फ इतना इतना आपने चटाना है। दो साल से ऊपर के बच्चों को इस तरीके से चम्मच में भरकर खिला सकते हो। चौदह साल से ऊपर के लोगों के लिए बनाना है तो ये पूरा का पूरा मिश्रण ले लेना है। इसमें भी एक चुटकी सेंधा नमक डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल लेनी है। पैकेट वाली हल्दी डालेंगे तो असर नहीं करेगी, शुद्ध हल्दी आपने डालनी है। या तो खुद घर पर पीस लें, नहीं तो फिर अच्छे ब्रांड का शुद्ध हल्दी ही लें जिस पर आपको भरोसा हो। इसके साथ ही आधा चम्मच शहद आपने डालना है। शहद भी अच्छी क्वालिटी का हो, मिलावट वाला शहद होगा तो भी असर नहीं करेगा। तो हमने इसे चला चला कर पेस्ट बना लेना है। इस तरीके से पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो चुका है। ऐसी ही कंसिस्टेंसी आपको रखनी है, ना तो बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो और ना ही बहुत ही ज़्यादा पतला हो। इसे आपने खाना कैसे है, ये जो मिश्रण है आधा आधा करके दो बार में इसे खाना है। आधा नाश्ते के बाद खा लें और बचा हुआ रात को सोने से पहले खाना है। चम्मच में भरकर एक ही बार में गले के नीचे उतार लेना है और इसके ऊपर कम से कम आधा घंटा आपने पानी नहीं पीना है। बच्चों को भी इसी तरीके से देना है। गले में लेप की तरह से ये जाकर लगेगा और भयंकर से भयंकर खांसी में भी तुरंत आराम मिलेगा। तीन दिन लगातार इसे ऐसे ही फ्रेश बनाकर दोनों टाइम आपने लेना है। बहुत ही स्ट्रॉन्ग केमिकल रहित एंटीबायोटिक बनकर आपकी ये तैयार हुई है। लेकिन जब आप ये दवा ले रही हैं तो इस दौरान ठंडी चीज़ें, चावल या फिर तला भुना खाना बिल्कुल भी ना खाएं। पानी भी हल्का गर्म पीना है क्योंकि सर्दी के मौसम में नॉर्मल पानी भी ठंडा होता है। सो दोस्तों, वीडियो अगर काम की लगी हो तो हमारी मेहनत को अप्रिशिएट जरूर करें। इसके लिए आपको करना है वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, take care and stay healthy.